जुलाई JK24×7 में आप सबका स्वागत है। आज हमारे साथ जुड़ेंगे Deputy Chairman छिरिंग आंगचुक जी, जो LHDC के हैं, और उनसे कुछ सवाल करेंगे जिस हिसाब से उनके अंडर जो है काफ़ी डिपार्टमेंट्स आते हैं, जैसे एजुकेशन, LABOUR, SOCIAL WELFARE। तो हम जानेंगे बहुत से सारे लोगों को स्कीम्स के बारे में जो है वो पता नहीं चलता है या उस चीज़ से वो अवेयरनेस उनमें कम होती है। तो आज हमारे साथ सर जुड़े हैं, तो उनसे हम सवाल करेंगे कैसे कैसे स्कीम्स जो है लोग उस चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए। सबसे पहला सवाल करेंगे सर आपसे, आपके अंडर जो है कौन से कौन से डिपार्टमेंट आते हैं?
सबसे पहले आप लोगों को वेलकम करना चाहता हूँ कि हमारे कौंसिल के स्कीमों को जानने का, लोगों तक पहुँचाने का आप लोग काम कर रहे हैं। मेरे पास एजुकेशन है, सोशल वेलफेयर है, LABOUR WELFARE, ICDS, CPD, SPORTS, समग्र एजुकेशन का ही पार्ट है। टोटल कोई 8-9 डिपार्टमेंट मेरे पास है, छोटे बड़े सबको मिला के। उसमें सबसे बड़ा एजुकेशन है मेरे पास।
जी। जी। तो एजुकेशन की हम बात करें सर, अभी कोविड के चलते जो है स्कूल्स बंद पड़े हैं, तो बच्चे जो है अभी ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं। तो बहुत बड़ा एक ग्रीवेंसेस पेरेंट्स का ये रहा है अभी तक, स्कूल बिल्कुल बंद रहे हैं, फिर भी जो है फीस जो है बराबर स्कूल वाले लेते आए हैं। उस चीज़ पे वो काफ़ी खुश नहीं है इस चीज़ से, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी लोग पेरेंट्स जो काम करते हैं जिन्होंने अपनी जॉब को इस टाइम जो है वो कर नहीं पाए हैं या उनके वेजेस इतने नहीं हैं, फिर भी स्कूल्स में बराबर से वो अभी तक फीस देते आए हैं। तो ये ग्रीवेंसेस काफ़ी देखा गया है। तो उस पर क्या यहाँ के LHDC जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है उस पर कुछ करने वाले हैं सर?
जो अभी आपने जिक्र किया वो रिगार्डिंग मुझे लग रहा है प्राइवेट स्कूल से है।
जी।
मेरे पास भी कई पेरेंट्स आए कंप्लेन लेके कि फीस ले रहा है पूरे फीस। इसमें एक दो चीज़ें समझने की ज़रूरत है कि प्राइवेट स्कूल अभी जितने भी ऑनलाइन क्लासेस चला रहे हैं या जितना अपना सब्जेक्ट टीचर्स है उनके थ्रू अपने क्लासेस को, क्योंकि जब से कंप्लेंट आया मैंने थोड़ा एक रिव्यू भी लिया, उनसे रिपोर्ट भी लिया, उनसे ये पता चला कि वो लोग ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, हर एक सब्जेक्ट टीचर अपने क्लासेस को लेके, कोई व्हाट्सएप के थ्रू, कोई गूगल मीट के थ्रू। लेकिन रिगार्डिंग फीस का रिगार्डिंग ये है कि एक ट्यूशन फीस होता है, एक एनुअल फीस होता है, कई तरह के फीसेस होते हैं। उस सारे फीस में से ट्यूशन फीस जो है वो एक मैंडेटरी होता है कि पेरेंट्स को देना ही होता है। बाकी एग्ज़ाम फीस हो गया, वो एग्ज़ेम्प्टेड है। बस फीस है, कोई किसी में रेजिडेंशियल हो तो हॉस्टल फीस वो भी नहीं ले रहा है। अभी तक मुझे रिपोर्ट यही है कि सिर्फ ट्यूशन फीस ही ले रहे हैं, क्योंकि ट्यूशन फीस से उनका सैलरीज, हर एक स्कूल का सैलरीज मीट अप होता है। ट्यूशन फीस तो देना ही होता है हर एक प्राइवेट स्कूल के पेरेंट्स को। फिर रही बात, कई प्राइवेट स्कूल का ऐसे भी कंप्लेंट आया कि टीचरों को ठीक ढंग से सैलरी नहीं दे रहे, स्टाफ को खासकर। कोई कोई स्कूल ऐसे थे जिसमें बसेस नहीं चलने के कारण ड्राइवर, जितने भी बसेस का ड्राइवर था, उनका सैलरीज बंद किए गए या हाफ किए गए। ऐसे ऐसे ग्रीवेंसेस मेरे पास आया है, लेकिन उनको पूरे कंसर्न या उनका मैनेजिंग कमेटी है या प्रिंसिपल है, उनको बुला के वो भी सॉर्ट आउट किया है। उनका भी रिपोर्ट ये है कि पूरा सैलरी शीट मेरे पास आया हुआ है सबका, कि जिसको जितना ड्यूज था वो क्लियरेंस है करके।
जी। जी, तो पहले हम बात करें सर, बहुत पहले की अगर बात करें, एजुकेशन सेक्टर जो है, यहाँ पे बहुत कमियाँ थी इसमें। एजुकेशन सेक्टर में जो बहुत सारे ऐसी चीज़ें थी जो यहाँ पे फुलफिल नहीं हो पा रही थी। तो अभी जैसे हम देखते हैं काफ़ी प्राइवेट स्कूल्स आ गए हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स भी, बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट स्कूल्स हैं जहाँ स्मार्ट क्लासेस चल रहे हैं। तो आगे आपसे जानेंगे कि एजुकेशन सेक्टर को और भी आगे बढ़ाने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन या लोकल एडमिनिस्ट्रेशन कैसे स्टेप्स ले रहे हैं सर?
एजुकेशन, खासकर स्कूल एजुकेशन को लेके पूरे लद्दाख में इतना अच्छी खबर जो है नहीं आ रहा है। बहुत सारे हमें करेक्शन करने का ज़रूरत है। उसको लेके कौंसिल ने, हर कौंसिल अभी तक जितनी बार कौंसिल आया है, एक सिक्स्थ LHDC अभी चल रहा है। हर एक कौंसिल ने अपना अपना स्टेप लेके कुछ ना कुछ स्कूल को इम्प्रूव करने के, खासकर गवर्नमेंट स्कूल को इम्प्रूव करने का कुछ ना कुछ स्टेप लिया है। लेकिन बहुत सारे, बहुत टाइम पे ये रहा कि फंड का बहुत कांस्टेंट रहा है, क्योंकि अभी हमारे पास पूरे लेह डिस्ट्रिक्ट में 358 स्कूल्स है, प्राइमरी से लेकर ऐसे हायर सेकेंडरी तक। उसमें हायर सेकेंडरी 17 है, हाई स्कूल 33 है, और मिडिल और प्राइमरी स्कूल तो लगभग हर एक गांव में है। उसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि इनरोलमेंट बहुत कम है।
जी।
कई स्कूल तो बंद ही है, 48 स्कूल्स पूरा ज़ीरो इनरोलमेंट है, उसमें बच्चे ही नहीं है, इसके कारण स्कूल बंद हो गया, प्राइमरी, खासकर प्राइमरी स्कूल और मिडिल स्कूल। इसलिए उसको लेके हम एक अभी पिछले साल से हमारा काउंसिल अभी शुरू हुआ है, उसमें कई बार थिंक टैंक के ज़रिए डिलिबरेशन हुआ, उसमें कई बार हमने एक्सपर्ट को भी बुलाया। उसमें ये निकल के आया कि अगर हो सकता हो हमें एक रैशनलाइज करने का ज़रूरत है पूरे स्कूल को, क्योंकि बहुत सारे स्कूल खोलने के कारण टीचर भी पूरे के पूरा सफिशिएंट दे नहीं पा रहे गवर्नमेंट को, क्योंकि स्कूल ज़्यादा है, टीचर कम है, बच्चे कम है, फिर भी हमें एक, फॉर एग्जांपल, एक मिडिल स्कूल में सिक्स्थ में चार बच्चे होते, सेवेंथ में दो बच्चे होते, एट्थ में सात आठ बच्चे होते, लेकिन उनको पढ़ाने के लिए टीचर तो चाहिए ही चाहिए। एक इतना जितना सफिशिएंट टीचर उनमें चाहिए, फॉर एग्जांपल 8th तक का जितना मिडिल स्कूल को होना चाहिए, उतना बहुत सारे स्कूलों में टीचर्स है नहीं, पूरे डिस्ट्रिक्ट में ही कम है। इसलिए हमने क्रिएशन के लिए भी लेटर लिख रखा है, लेकिन वहाँ से यूटी एडमिनिस्ट्रेशन से ये आ रहा है कि अब लोग रैशनलाइज क्यों नहीं कर पाए। उनका सजेशन भी जायज़ है, क्योंकि बच्चे कम है तो टीचर ज़्यादा होने के कारण एक एक बच्चे के ऊपर कोई 4 लाख के खर्चे आ रहा है, अगर देखा जाए तो सैलरीज, इंफ्रास्ट्रक्चर सबको मिला के खर्चा कितना होता है, तो कोई 4 लाख के करीब आ रहा है। और हमारा रेशो भी टीचर is to student का रेशो 1 is to अभी 6 है, इसलिए ऑल ओवर इंडिया लेवल पे 1 is to 6 बहुत कम है। लेकिन लद्दाख को थोड़ा अलग नज़रिए से देखने का ज़रूरत है, पॉलिसी भी अलग से बनाने का ज़रूरत है। लेकिन अभी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 आया है, उसमें बहुत सारे हमें स्कोप्स दे रखा है कि अपनी लोकल लेवल पे क्या कर सकते हैं। इसके लिए हमने एक पॉलिसी बनाया कि जितना हो सके रेजिडेंशियल स्कूल बनाएंगे, उसमें जितना हो सके हमें क्लासेस और बच्चे को वहाँ पे एकोमोडेट करेंगे। उसके बाद फिर टीचर जितना हो सके हमने टीचर भी देने का वो प्लान बना रखा है। और जहाँ जहाँ पे हमें ट्रांसपोर्टेशन देना होगा, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन का भी ज़रूरत है और ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी हमने कई बसेस का डिमांड दे रखा है। खासकर लेह के इर्द गिर्द के बहुत सारे स्कूलों पे अगर ट्रांसपोर्टेशन दे सकते हैं तो उसको गवर्नमेंट स्कूल को हम स्ट्रेंथन किया जा सकता है, क्योंकि टीचर जितना क्वालिफिकेशन, बहुत अच्छे अच्छे टीचर है सारे स्कूलों में, जितने भी हमारे लेह में टीचर्स है, सारा क्वालिफाइड है, सारा ट्रेंड है। बस सिर्फ हमें इसको थोड़ा सा स्ट्रेटेजी बना के, एक प्लान बना के चलाने का ज़रूरत है। और एक दो स्कूल हमने आइडेंटिफाई भी कर रखा है कि कौन सा स्कूल में बसेस देने हैं, कौन सा स्कूल में रेजिडेंशियल स्कूल बनाना है। और बहुत सारी जगह ऐसे है कि प्राइमरी स्कूल में चार चार पाँच पाँच बच्चे हैं, लेकिन उनका भी मजबूरी है, क्योंकि डिस्टेंस ऐसे है कि हम सबको पता है कि लद्दाख स्कैटर्डली लोकेटेड है, पर पूरे पूरे गांव गांव के अंदर ही कोई कोई 1-2 किलोमीटर ही चलना पड़ता है। इसलिए प्राइमरी स्कूल हर एक हेमलेट में, हर एक स्कूल में, हर गांव में रखने का भी ज़रूरत है। वहाँ पे टीचर कैसे दे सकते हैं, उसका हमें अभी हम सोच रहे हैं।
जी। तो जिस तरह से आपने कहा कि काफ़ी कुछ चैलेंजेस अभी भी हैं, स्कूल अगर एजुकेशन सिस्टम को हम लद्दाख में देखें तो जिस तरह से आप 2020 जिस तरह education new policy जो आए हैं उसमें बहुत कुछ करने को अभी है और आप बहुत कुछ कर भी रहे हैं। तो सर, बहुत सारे यहाँ के बच्चे हैं जिनके हम इतना सेल्फ सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि टूरिज़्म पे मेनली जो है हम डिपेंड रहते हैं और एग्रीकल्चर की बात की जाए तो इतना वास्ट नहीं है, तो पेरेंट्स कहीं ना कहीं फुलफिल नहीं कर पाते हैं, फिर भी कुछ ना कुछ करके जो है बच्चे जो है बाहर पढ़ने जाते हैं। तो इस चीज़ को कैसे हम मोटिवेट कर सकते हैं कि इन्हीं स्कूल्स में, इन्हीं गवर्नमेंट स्कूल्स में ज़्यादा फैसिलिटी दे के बच्चे यही पढ़े? क्योंकि हम बहुत देखते हैं सर, जैसे अभी आपने मेंशन किया है, बहुत कम बच्चे होते हैं और बहुत सारे टीचर्स को वहाँ पे जाना पड़ता है, पढ़ाई करना पड़ता है। इस, इस तरह जो है हम देखते हैं कि टीचर्स में भी कहीं ना कहीं डीमोटिवेशन आता है। तो उस चीज़ से अभी बहुत सारे स्कीम्स में टैबलेट्स भी दिए गए हैं गवर्नमेंट स्कूल्स में, तो आप कैसे चेंजेस कैसे देख रहे हैं सर उन सब चीज़ों को? स्मार्ट क्लासेस भी बनाया जा रहा है, तो कैसे चेंजेस आप देख रहे हैं इस टाइम?
रिगार्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो पूरे हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी में अभी हमने बच्चों को टैबलेट भी दे रखा है और हर एक स्कूल में, एक भी स्कूल नहीं छोड़ा, हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी में ICT लैब वहाँ पे सेटअप कर रखा है। उसके थ्रू हम ऑनलाइन क्लासेस भी बहुत in very smooth way में हम कर सकते हैं और टीचर ट्रेनिंग भी वहाँ पे स्मार्ट क्लास के थ्रू हम करवा सकते हैं। और जितने भी प्राइमरी और मिडिल स्कूल है उसमें हम अभी टैबलेट, डीजी लैब, टैबलेट के द्वारा डीजी लैब सेटअप कर रहा है। बहुत सारे स्कूलों में अभी मुझे, मेरे पास लिस्ट भी आया हुआ है, हर एक काउंसलर को हमने एक एक स्कूल रिकॉग्नाइज करने के लिए दे, आइडेंटिफाई करने के लिए दे रखा है। उसका पूरा का पूरा पैसे भी आ चुका है, सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन दो तीन महीने में वो भी शुरू हो जाएगा।
तो सर, आने वाले वक्त में जैसे आप बता रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें जो है इम्प्लीमेंट होंगे, तो सर क्या लोकल गवर्नमेंट जो यहाँ LHDC है, क्या वो एक्सचेंज प्रोग्राम्स की स्कीम्स वगैरह रखते हैं ताकि यहाँ के बच्चे दूसरे स्कूल्स में जाएं और कुछ नया देखें, कुछ एक्सपोजर टूर वगैरह आप करते हैं सर?
अभी हमने प्लान में रखा है, पिछले साल बनाया था ये पूरा का पूरा जितना भी प्लान बनाया, क्योंकि 2021 ऐसे फिर भी हम कोविड के कारण खोल नहीं पाए। जब तक स्कूल खुलेगा नहीं तब तक स्कूल का पूरे सिनेरियो मिलते मिलते नहीं है, क्योंकि जब भी जहाँ भी जाते हैं स्कूल बंद नहीं होते हैं, बच्चे से थोड़ा सा वहाँ पे इंटरेक्शन करने के लिए पेरेंट्स होते हैं या टीचर, दो तीन टीचर होते हैं, लेकिन जो स्कूल वाला जो माहौल होता है वो अलग से होते हैं। इसीलिए जितना हो सके इस साल हम सारे स्कूल को खोलने का कोशिश करेंगे डीसी साहब से बात करके, क्योंकि कोविड चल रहा है तो पेंडेमिक है, पेंडेमिक के कारण सेंट्रल गवर्नमेंट का अपना कोई प्रोटोकॉल्स है और लोकल लेवल पे एक प्रोटोकॉल बना रखा है, उसको थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए हम स्कूल को कैसे खोल पाए इसका अभी प्लान भी चल रहा है। और स्कूल एक्सचेंज की बात किया, अब स्कूल एक्सचेंज तो हमने रखा ही है, क्योंकि पिछले जब से सिक्स काउंसिल आया, मैंने हर एक लेक्चरर्स हो या टीचर्स हो या एजुकेशन से जुड़ी जितने भी स्टेक होल्डर्स हो, सबको बुला के हमने उनसे फीडबैक और सजेशन मंगवाया। उस उस बेस पे हमने पॉलिसी बनाया।
जी। ज़रूर आपने सच बोला सर, जो कोविड के चलते जो है काफ़ी सारे स्कीम्स या एजुकेशन को लेके काफ़ी रुकावट आई है, तो आगे वाले वक्त में हम उम्मीद करते हैं कि ये कोविड जल्द से जल्द ख़त्म हो और बच्चे जो है ज़्यादा इस पर सफ़र ना करें। एक और सवाल सर एजुकेशन रिलेटेड हम आपसे पूछेंगे कि अगर हायर एजुकेशन को देखें तो बुक्स की जो अवेलेबिलिटी है यहाँ पे खास नहीं मिलता है, तो बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे उनके कंप्लेन्स है कि जो सिलेबस बुक्स जो है यहाँ लेह में ही अवेलेबल नहीं होते हैं, तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि सिलेबस बुक वहाँ से मंगाएं और टाइम से नहीं पहुँच पाते हैं। इस वजह से जो है कई बार वो अच्छे से कंप्लीट नहीं कर पाते हैं सिलेबस को। तो हम जानना चाहेंगे कि आपके कोई ऐसे आगे इनिशिएटिव्स रहेंगे जहाँ पूरा सिलेबस बुक जो है यहाँ लेह में ही अवेलेबल रहे?
बुक्स का ऐसे है कि स्कूल में एट्थ तक के, एट्थ तक में जितने भी सामग्री के थ्रू हमें बुक्स खरीदने का पैसा मिलता है, उसको खरीद के सारे स्कूलों में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इस साल क्या हुआ कि पहले जेके बोस पब्लिश करके यहाँ भेजते थे हमें, और इस बार जब सीबीएसई का कन्वर्जन चल रहा है तो हमने यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने खुद दिया, क्योंकि लेह और करगिल दोनों को एक ही सिलेबस लेना था, तो यूटी एडमिनिस्ट्रेशन देख रहे, खासकर डायरेक्टर देख देख रहे, तो शुरू शुरुआत था तो इसमें बहुत सारे बुक्स आ नहीं पाए, वो एक ही सब्जेक्ट का बुक साथ में आया। फिर अभी जितना हो सके पूरे के पूरे बुक्स आ चुके हैं, जो फ्री डिस्ट्रीब्यूशन हो रहे हैं, उसमें सिर्फ भोटी और उर्दू का नहीं पहुंचा है, वो भी जल्दी लेके दे रहे हैं। और रही बात जो नाइन से ऊपर ऊपर का जो बुक्स है, वो एक पब्लिशर जो बुक सेलर है यहाँ पे, उनको बोल रखे जितने भी बुक्स है हम पूरा, या तो उनको भी ये प्रॉब्लम है कि खरीदने वाला नहीं आता है, बाद में बुक ला के फिर उनको बहुत सारे नुकसान होते हैं। इसलिए हमने ये कि बुक सेलर को बोल के कम से कम इतना जितना स्कूल्स में जितना डिमांड आता है उतना लेके यहाँ पे रखो, और सारे बच्चों को ये इन्फॉर्म कर रखा है कि इस इस बुक सेलर से ये बुक्स ले लो। अभी उसमें भी थोड़ा सा हमें डिस्कशन करने का ज़रूरत है, कैसे एक बुक्स को प्रोक्योर कैसे किया जाए, खासकर नाइन से ऊपर के बच्चों को। और एक फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक जो बुक्स है उसमें हमने एक प्लान बनाया कि कम से कम इसमें अपना कॉन्टेक्स्ट में, लद्दाख के कॉन्टेक्स्ट में कुछ ना कुछ सिलेबस में कुछ ना कुछ हो। इसलिए जैसे कि इंग्लिश है, इंग्लिश में हमारा एक हिस्ट्री का पार्ट, स्टोरी डाल सकते हैं, या अपना कुछ किसी का कुछ लद्दाख से रिलेटेड कुछ भी हो उसमें डाल सकते हैं। ईवीएस है, उसमें हमारा ज्योग्राफी, हिस्ट्री, वाइल्ड लाइफ, एक दो चैप्टर अपनी स्टेज के हिसाब से डालने का प्लान भी बनाया।
जी, जी।
हो सके तो नेक्स्ट ईयर हम इसको भी इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं।
जी। तो अब दूसरा हम जानना चाहेंगे सर, जिस तरह से लेबर का आप पूरा देख रहे हैं, तो एक ग्रीवेंसेस बहुत बड़ा आ रहा है सर, जो लेबर जो है आर्मी के साथ जुड़े हैं, उनको 30 दिन का नहीं, 21 दिन का सैलरी बनता है, मिलता है उनको, और जिससे अब 500 पर डे के हिसाब से उनको मिलता है। तो ये उनका बहुत बड़ा एक कंप्लेन है, ग्रीवेंस है कि उनको 30 दिन का जो है सैलरी मिल नहीं पाता है, तो उस पे आप कैसे देखते हैं सर?
अब ऐसे ग्रीवेंसेस बहुत सारे आते हैं। हमारा जितने भी हमारा जो लेबर कोड है, उसमें बहुत सारे ऐसे केसेस आते हैं और एक भी केसेस ऐसे नहीं कि जो ऐसे पेंडिंग पड़ा है। हर केस को हमारा जितने भी ऑफिसर्स है वो देखते हैं और उसका ग्रीवेंसेस वहाँ तक पहुँचाते हैं और उसको बेनिफिशियरीज तक जितने भी उसका प्रॉब्लम होता है उसको सॉल्व करके उनको दे देते हैं। अभी तो बहुत सारे केसेस आते हैं, लेकिन अभी ऐसे चुप करके बैठना नहीं चाहिए। जितने भी हमारा लेबरर्स है, हमारे लेबर डिपार्टमेंट है, या मेरे पास आ सकते हैं या लेबर डिपार्टमेंट में डायरेक्ट जाके कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। इसका प्रोविजन है लेबर डिपार्टमेंट में। या किसी को कोई कॉन्ट्रैक्टर उसको टाइम पे वेजेस नहीं दे रहा है या कोई कंपनी नहीं लिया और कंपनी नहीं दे रहे, तो उसको वहाँ पे कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं, लेकिन चुप करके बैठना नहीं चाहिए। उनको यहाँ आके अपना ग्रीवेंसेस पेश करना होता है।
जी सर, आप आने वाले सीज़न में जैसे ही गर्मियाँ शुरू हो जाती हैं, लेबर बहुत सारे नीचे से आते हैं, तो बहुत यहाँ पे लोगों का हर बार का जो है यही एक सवाल उठता है कि वो मनचाहा अपना रेट बोलते हैं और लेबर को भी, बहुत सारे ऐसे लेबर हैं जहाँ कॉन्ट्रैक्टर्स उनको पैसे नहीं देते हैं। तो हम ये जानना चाहेंगे सर, हम अपने लोकल लेबर्स को कैसे आप अपलिफ्ट कर रहे हैं, कैसे कैसे स्कीम्स आपके हैं कि जो हमारे लोकल लेबर्स हैं उनको भी अपलिफ्टमेंट हो, उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा काम मिले, इस पे लोकल LHDC क्या कर रहे हैं सर?
अभी लोकल जो लेबर्स है और जितना बाहर से आते हैं, बाहर से जितना ज़्यादा आते हैं वो स्किल्ड लेबर जो होते हैं बाहर से आते हैं।
जी।
हमारे जितने भी लोकल्स है, एक तो बहुत कम है।
जी।
जितना हमें ज़रूरत है उससे बहुत कम है, तो बाहर से लाना ही पड़ता है। फिर स्किल जितने भी लेबर्स हैं वो तो बाहरी लोग, वो ज़्यादातर काम वही लोग करते हैं, लेकिन अपने पास जितने भी है वो अपने लोकल लेवल पे एंगेज होते हैं, फिर कम ही है। तो इस बार हमने खासकर प्लम्बिंग और इलेक्ट्रिशियन और कारपेंटरी में हमने कोई 30 टू 40 हमारे ऐसे बच्चे गए हैं बेंगलोर ट्रेनिंग लेके। अभी पूरे के पूरे 1-2 महीने में वो लोग ट्रेन होकर अभी आए हैं। उसके बाद ये एक इनिशिएटिव स्टेज है, उसके बाद उनको एंगेज करके यहाँ पे बाकियों को ट्रेन करेंगे, क्योंकि वो एक training of the master ऐसा एक इनिशिएटिव हमने लिया है इस बार। और देखते हैं आने आने वाले सालों में इलेक्ट्रिशियंस हो, खासकर प्लम्बिंग प्लम्बिंग का काम करने वाला हो या कारपेंटरी में काम करने वाला हो, उसको लेके थोड़ा सा बढ़ाने का हम यही सोच रहे हैं। हर गांव गांव जाके एक सेंटर खोलेंगे या रीजन लेवल पे कोई नुब्रा में होगा, कोई खलसे में, क्या कोई लेह में, कोई चांगथांग में, ऐसे जाके कोई सेंटर खोल के हम ये भी इनिशिएटिव ले सकते हैं। अभी तो ट्रेनिंग लेके अभी बच्चे यहाँ पे पहुँचे हैं सारे, और उनको भी हमने वेलकम करना, उसका फीडबैक लेना है।
जी, तो इससे हम यही उम्मीद करेंगे सर, जो अनएम्प्लॉयमेंट का बहुत बड़ा इशू रहता है, उससे बहुत सारे युवाएं जो हैं इस चीज़ में इन्वॉल्व हो सकते हैं। जो लोकल LHDC जो इनिशिएटिव ले रहे हैं, उनको बाहर ट्रेनिंग्स पे भेज रहे हैं, तो इससे काफ़ी जो है मुश्किलात जो है वो कम होंगी। तो आखिर में सर, एक और सवाल करेंगे स्पोर्ट्स से जुड़ा हुआ। तो जैसे अभी बहुत बड़ा यहाँ पे सिंथेटिक टर्फ खोला है, उसकी बहुत लोग यहाँ पूरे देश में जो है इस चीज़ की बहुत सराहना कर रहे हैं। तो आगे वाले, आने वाले वक्त में ऐसे ऐसे और कौन से स्कीम्स के मुताबिक कैसे कैसे और स्टेडियम्स जो है, इंडोर आउटडोर स्टेडियम्स, क्या आगे कौन से कौन से आप बनाने जा रहे हैं सर?
एक तो आपने जो जिक्र किया, जो ओपन स्टेडियम जो है, जो सिंथेटिक एस्ट्रोटर्फ के द्वारा हमने बना के अभी ये क्या बोलते हैं, इनॉग्रेशन स्टेज पे है, वो फुटबॉल के लिए बनाया गया और एक ट्रैक बनाया, रनिंग वाला ट्रैक।
जी।
और साथ में हमारे सामने एक NDS स्टेडियम है। NDS स्टेडियम में अभी सिर्फ ऐसे ही लोग वहाँ पे कोई फंक्शन हो या क्रिकेट खेलते हैं, जो कुछ भी एक्टिविटीज़ हो यहाँ पे NDS में खेला जाता है। और क्रिकेट के लिए हमने NDS के लिए NDS एक प्रपोज कर रखा है, उसका एक दो बार मीटिंग भी हुआ है आर्किटेक्ट के साथ, उन्होंने पेश भी किया कि ऐसे ऐसे कुछ, उसमें हमने अपना इनपुट्स कुछ दिया उसको सुधार करने के लिए। और उसके बाद ये भी कोई स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स यहाँ पे बन जाएगा, जिम्नेजियम होगा, यहाँ पे शूटिंग रेंज का होगा, स्विमिंग्स के लिए वो एक प्रोविज़न रखा है और पार्किंग के लिए अलग से रखा है। इसलिए यहाँ ये वाला NDS जो स्टेडियम है, एक मल्टीपर्पज़ बनाने का हम वो कर रहे हैं। और साथ में NDS के सामने एक मल्टीपर्पज़ इंडोर स्टेडियम भी, वो भी लगभग लगभग इनॉग्रेशन के स्टेज पे है। और फ्यूचर प्लान में हमने पूरे सब डिवीज़न लेवल पे या ब्लॉक लेवल पे हर एक जगह पे एक एक इंडोर स्टेडियम और एक मल्टीपर्पज़ स्टेडियम का एक प्रपोज रखा है। इस आने वाले 2-3 साल में वो भी कंप्लीट हो जाएंगे पूरे लद्दाख में। और साथ में आइस हॉकी का हमें हर एक के अंदर एक जुनून है, इसलिए हर एक काउंसलर लगे हुए हैं हर अपने अपने जगहों पे जितने भी हो मैक्सिमम आइस हॉकी रिंक बना के लोगों को दे। और इस बार हमने एक नया इनिशिएटिव लिया कि सब्सिडी के द्वारा एक इक्विपमेंट देने का आइस हॉकी का, खासकर आइस हॉकी का जितने भी इक्विपमेंट होते हैं वो बहुत महंगा होते हैं, तो फिर सब्सिडाइज करके वो लोगों, प्लेयर्स को देने का हमने एक इनिशिएटिव लिया, इस बार प्रोक्योर किया है, लेकिन वो बाहर से लाना होता है तो फिर उसमें भी टाइम लग रहा है। और रहे एक आर्चरी का भी हमारे पास बहुत बड़ा स्कोप है। आर्चरी के लिए भी हमने पूरे स्कूल में जितना हो सके स्कूल लेवल से अगर शुरू करेंगे तो ऊपर पहुँचते पहुँचते वो लोग अच्छा स्किल के साथ उभर के आते हैं। इसलिए हर एक स्कूल में एक इक्विपमेंट देने का भी एक, बहुत सारे स्कूलों में हमने इक्विपमेंट भी दे रखा है। एक प्रोग्राम भी बनाया कि स्कूल लेवल पे एक आर्चरी टूर्नामेंट भी हो, उसके द्वारा फिर हम अगर बुलाना पड़े तो कोचेस और एक्सपर्टीज बाहर से भी बुला के उनको ट्रेन करने का ये एक प्लान भी है। और जितने भी पीईटीज है, फिजिकल एजुकेशन टीचर्स हो, मास्टर हो या लेक्चरर हो, सबको स्पेशली एक दो चीज़ों में हम ट्रेन करने का एक प्लान बनाया। थ्योरी पार्ट हमने आर्चरी को दे रखा है, लेकिन प्रैक्टिकल अभी तक हुआ नहीं। उसके लिए एक दो कोचेस को हमने बुलाना है, बुला के फिर इसका भी कोचिंग शुरू होगा। जब कोचिंग शुरू होने के बाद वो अपने अपने स्कूल में उसका वो करेंगे। उसके बाद ही फिर एक प्रिलिमिनरी एक ओलंपिक के द्वारा या एक टूर्नामेंट की फॉर्म में हम आर्चरी का वो भी करने का वो प्लान बना रहे हैं।
जी। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए। बहुत कम समय है पर बहुत सवाल जो हैं अभी रहते हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स अभी जो हैं Deputy Chairman और भी देखते हैं। अगले एपिसोड में हम ज़रूर उन पे भी उनसे सवाल करेंगे और स्कीम्स के बारे में और जानेंगे। तो हम यही उम्मीद करते हैं लोगों को बहुत सारी चीज़ें जो हैं बहुत समझ आया होगा, बहुत सारे चीज़ों पे क्लैरिटी मिली होगी, क्योंकि अभी यहाँ लोकल LHDC की ओर से बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, आगे कोविड के चलते इतना कर नहीं पाए हैं और बहुत सारे ऐसे फ्यूचर प्लान्स हैं जो हम आने वाले वक्त में ज़रूर पूरा होते हुए देखेंगे। तो उसी के साथ स्तानजिन दोरजे और रिगजिन वांगमो, JK24x7 के लिए लेह लद्दाख से।